हेलो स्टूडेंट, आज हम गद्य खंड का चैप्टर टू उसने कहा था का Objective प्रश्न सॉल्व करने जा रहे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Objective question है और ये बोर्ड परीक्षा में ज़रूर आएँगे। ठीक है तो आप हमारे साथ इनकी प्रैक्टिस करते चलिए। चलिए देखते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। उसने कहा था किस वर्ष की रचना है? उसने कहा था किस वर्ष की रचना है, किस काल में लिखी गई है ये कहानी? तो 1915 में, ठीक है। उसने कहा था कहानी के कहानीकार कौन है, इसके कहानीकार कौन है, ठीक है। तो इनके हैं चंद्र शर्मा गुलेरी जी। देखिए यहाँ लिखा भी हुआ है। उसने कहा था कैसी कहानी है, उसने कहा था ये कैसी कहानी है, मानवीय संवेदनाओं पर आधारित है, युद्ध के लिए उत्तेजित करने वाली है, युद्ध विरोधी है और इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से ये युद्ध विरोधी है। चंद्र शर्मा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी किस युग के कहानीकार हैं? देखिए जब हम आपको ये जीवनी पढ़ाए थे तो ये वो बताए थे कि आप लोग को ज़रूर से याद कर लेना है कि किस युग के कहानीकार हैं। वो भारतेंदु युग के हैं, प्रेमचंद युग के हैं, द्विवेदी युग के हैं, इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से जो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी हैं वो प्रेमचंद युग के कहानीकार हैं। गद्य का विकास, गद्य का विकास किस काल में हुआ है? गद्य का विकास किस काल में हुआ है? तो आधुनिक काल में। उसने कहा था कहानी कितने भागों में बटी हुई है? कितने भागों में बटी हुई है? पांच भागों में बटी हुई है। कहानी कि, किसी कहानी का महान, किसी कहानी का महान आ, को महान कौन बनाता है? किसी कहानी को महान कौन बनाता है? कहानी का उद्देश्य या उसकी घटना या उसकी रचना शैली या इनमें से कोई नहीं। देखिए इसमें से बनाता है कहानी का उद्देश्य। कहानी का उद्देश्य जितना अच्छा होगा उसको कहानी उतनी अच्छी बनेगी। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की कहानी कौन सी है? तो इसमें से आपको मालूम ही है, उसने कहा था। कीरत सिंह कौन था? देखिए मेन कहानी से भी क्वेश्चन आ रहे हैं। कीरत सिंह कौन था? लहना सिंह का भाई था, लहना सिंह का भतीजा था, लहना सिंह का चाचा था, लहना सिंह की का साथी था। तो कीरत सिंह जो था वो लहना सिंह का भतीजा था। हिंदी की पहली श्रेष्ठ कहानी कौन सी थी? हिंदी की पहली श्रेष्ठ कहानी कौन सी थी?
तो इसका सही उत्तर है उसने कहा था। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जन्म किस दिन हुआ था? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जन्म किस दिन हुआ था? तो सात जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को। लहना सिंह ने, लहना सिंह अपना कंबल किसे उठाता था? वजीरा सिंह को, लपटन साहब को, सूबेदार को, बोधा सिंह को। किसको उठाता था अपना कंबल? बोधा सिंह को। ठीक है, किसको उठाता था? बोधा सिंह को। चलिए आगे देखते हैं। लपटन सूबेदार को कितनी, कितने आदमी खंदक में छोड़े जाने के लिए कहा था? लपटन सूबेदार को कितने आदमी खंदक में छोड़े जाने के लिए कहा था? कितने आदमी को? दस को। वेरी गुड। लहना सिंह लपटन साहब के साथ किस जिले में शिकार करने गया था? लहना सिंह लपटन साहब के साथ किस जिले में शिकार करने गया था? इसका सही उत्तर है जग, जगाधारी। ठीक है। लहना सिंह सूबेदार को वापस बुलाने के लिए किसे भेजता है? लहना सिंह सूबेदार को वापस बुलाने के लिए किसे भेजता है? वजीरा सिंह को। किसे भेजता है? वजीरा सिंह को। आइए अब इसके देखते हैं। खाई में खाई में कितने जर्मनों ने हमला किया था? खाई में कितने जर्मनों ने हमला किया था? तो इसका सही उत्तर है सत्तर। लहना सिंह ने अपनी मृत्यु को गले क्यों लगाया? देश की रक्षा के लिए, हजारा सिंह के कहने पर, सूबेदारनी की बात के लिए, घर वालों के लिए। तो इसका सही उत्तर क्या है? सूबेदारनी की बात के लिए। क्यों? क्योंकि सूबेदारनी ने ही उससे कहा था, उसे वचन लिया था कि उसके पति और उसके पुत्र की लहना सिंह को रक्षा करनी है। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सी कहानी गुलेरी जी की नहीं है? देखिए, ऐसे प्रश्नों को बहुत ध्यान से पढ़ा जाता है और जहाँ पे नहीं रहा, नहीं लिखा हो वहाँ पे अंडरलाइन कर लेना चाहिए, नहीं तो हम भूल के इसका जवाब हाँ में दे देते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सी कहानी गुलेरी जी की नहीं है? सुखमय जीवन, उसने कहा था, बुद्धू का कांटा, पूस की रात। देखिए, उसमें जो गुलेरी जी की रचना क्या नहीं है, ये सुखमय जीवन है, उसने कहा था है, बुद्ध का कांटा है, तो ये क्या नहीं है? ये पूस की रात। ठीक है, पूस की रात गुलेरी जी की रचना नहीं है, इसको टिक कर देंगे। लड़का और लड़की पहली बार कहाँ मिले थे? देखिए, बताया था हमने, एक क्वेश्चन पूछेगा आपसे, कहाँ पर मिले थे? घर पर, दुकान में, बाग में, गली में, कहाँ मिले थे दोनों? तो दुकान पर, ठीक है। बचपन में लहना सिंह लड़की से बार बार क्या प्रश्न करता था? देखिए, ये भी प्रश्न हम जब पढ़ाए थे आपको पाठ का सारांश तो पूछ रहे थे कि क्या पूछ, ये प्रश्न आएगा। देखिए, आया हुआ है ये। लहना सिंह क्या पूछता है? तेरी कुड़माई हो गई है, यानी तेरी सगाई हो गई है। तो ये रहे आपके इम्पोर्टेंट प्रश्न इस बार के बिहार बोर्ड परीक्षा के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसको बार बार आप सुन करके प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और इसके बाद हम नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में अगला चैप्टर करेंगे, पढ़ेंगे उसको। Okay, thank you.